जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज 10 सितंबर है, अमर बलिदानी बाघा जतिन का बलिदान दिवस। आज ही के दिन वर्ष 1915 में भारत की स्वतंत्रता का ख्वाब देखते हुए बाघा जतिन शहीद हुए थे। एक वीडियो हमने उनके जीवन पर कल भी अपलोड किया था। आपने देखा था कि सिर्फ एक खुखरी की मदद से बाघा जतिन ने एक ताकतवर शेर को मार डाला था। दोस्तों, ये वही खुखरी है और इस फोटो में इसे थामे हुए हैं बाघा जतिन के छोटे बेटे बीरेन मुखर्जी। इस श्रृंखला का दूसरा और आखिरी वीडियो लेकर आज आपके बीच आए हैं। दोस्तों, अप्रैल 1908 में क्रांतिकारी Khudiram Bose और प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फरपुर के कुख्यात डिस्ट्रिक्ट जज किंग्सफोर्ड को मारने का प्रयास किया, जिसमें गलती से दो अंग्रेज महिलाओं की मृत्यु हो गई थी। इसके बाद अलीपुर षड्यंत्र केस चला। चूंकि सीनियर क्रांतिकारी गिरफ्तार हो चुके थे, जितेंद्र बचे खुचे साथियों के साथ संगठन को फिर से खड़ा कर रहे थे। बड़ी संख्या में गिरफ्तारियां हुई थी, लोगों में निराशा थी। टूटते हौसले को फिर से खड़ा करने और क्रांति की मशाल को रोशन रखने के लिए जितेंद्र के साथियों ने कई एक्शन किए। अगस्त 1908 में गद्दार नरेन गोसाई को कन्हैयालाल दत्त और सत्येन बोस ने जेल के भीतर ही मार दिया था। नवंबर 1908 में Khudiram Bose को गिरफ्तार करने वाले इंस्पेक्टर नंदलाल को भी मार दिया गया। फरवरी 1909 में सरकारी वकील आशुतोष विश्वास को हाई कोर्ट के अंदर मार दिया गया और जनवरी 1910 में कलकत्ता हाई कोर्ट के कॉरिडोर में डीएसपी शमशुल आलम को मार दिया गया। लेकिन शमशुल आलम को गोली मारने वाला क्रांतिकारी बीरेन दत्त पकड़ लिया गया। शक के आधार पर 27 जनवरी 1910 की रात को चार्ल्स टैगर्ट ने जतिन मुखर्जी को भी उनके घर से गिरफ्तार कर लिया गया। उसी दिन उन्हें सरकारी नौकरी से भी बर्खास्त कर दिया गया। जतिन मुखर्जी के विरुद्ध कोई प्रमाण नहीं मिल सके, इसलिए वे छोड़ दिए गए। इसके बाद अंग्रेजों ने बड़ी चाल चली। बीरेन दत्त को डीएसपी शमशुल आलम की हत्या के अपराध में फांसी की सजा सुनाई गई थी और उनकी दया याचना भी खारिज हो चुकी थी। अंग्रेजों ने उसे एक राष्ट्रीय अखबार का नकली पन्ना दिखाया जिसमें छपा था कि बीरेन ने धोखा दिया है। बीरेन अंग्रेजों की चाल नहीं समझ पाए। वे बोले, दुनिया क्या कहती है इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता जब तक जतिन दा का विश्वास मेरे साथ है। फिर क्या था, जतिन मुखर्जी को दोबारा गिरफ़्तार कर लिया गया। इस बार उन पर हत्या का आरोप था। Jail में जतिन को अत्यंत क्रूर और अमानवीय यातनाएँ दी गई। 7 मार्च 1910 को हावड़ा षड्यंत्र केस शुरू हुआ। जतिन सहित सड़सठ क्रांतिकारियों पर मुकदमा चला था। जतिन पर लगा एक बड़ा आरोप यह भी था कि उन्होंने कलकत्ता के फोर्ट विलियम में तैनात ब्रिटिश इंडियन आर्मी की टेंथ जाट रेजिमेंट के जवानों को अंग्रेज़ों के विरुद्ध बगावत के लिए भड़काया था। टेंथ जाट रेजिमेंट के जवान सुरजन सिंह और रामगोपाल क्रांतिकारियों की हावड़ा शिवपुर यूनिट के भी सदस्य थे। कई सैनिकों को गुप्त रूप से कोर्ट मार्शल कर दिया गया। लेकिन जतिन के विरुद्ध ऐसे प्रमाण नहीं मिल पाए जिससे उनको सजा दी जा सकती। आखिरकार 21 फरवरी 1911 को उन्हें रिहा कर दिया गया। जतिन अब और बड़े मंसूबे बांधने लगे थे। उन्होंने सत्येन सेन को अमेरिका में पहले से ही मौजूद क्रांतिकारी तारक दास की सहायता के लिए भेजा। उद्देश्य था अमेरिका में बसे भारतीयों को भारत में सशस्त्र विद्रोह के लिए तैयार करना और वहाँ से हथियार जुटाना। वर्ष 1912 में कैसर विल्हम सेकंड के पुत्र और जर्मनी के क्राउन प्रिंस भारत आए। जतिन ने उनसे भेंट की और हथियार उपलब्ध कराने का वायदा लिया। फिर आया वर्ष 1914 जब प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ। जर्मनी में वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय उर्फ़ चट्टो की अध्यक्षता में जर्मन फ्रेंड्स ऑफ़ India का गठन हुआ। जर्मनी ने भारत से अंग्रेज़ी राज्य को समाप्त करने में सहायता देने का वचन दिया। नवंबर 1914 में सत्येन सेन, Kartar Singh Sarabha, Vishnu Ganesh पिंगले और गदर पार्टी के अन्य अनेक सदस्य अमेरिका से भारत पहुँचे। भारत में सशस्त्र क्रांति की तैयारी हो रही थी। पंजाब में Rasbihari Bose और Shchindra Nath Sanyal गदर पार्टी के सदस्यों के साथ मिलकर योजना बना रहे थे। बंगाल, बिहार और उड़ीसा का जिम्मा लिया था जतिन मुखर्जी ने। जतिन ने दक्षिणेश्वर गन पाउडर मैगजीन पर तैनात सिख सैनिकों को विद्रोह के लिए उकसाया। उन्होंने Kartar Singh Sarabha और Vishnu Ganesh Pingle से भी भेंट की और Rasbihari Bose के लिए महत्वपूर्ण संदेश देकर पंजाब भेजा। जतिन ने फोर्ट विलियम में तैनात सिक्सटींथ राजपूत राइफल्स के जवानों को भी विद्रोह के लिए तैयार किया। ऐसी ही कोशिशें पंजाब में भी हो रही थी। राजा महेंद्र प्रताप, जिन्हें कैसर विल्हम सेकंड ने order of the red eagle से सम्मानित किया था, वे भी बर्लिन छोड़कर अफ़गानिस्तान आ गए थे। वहाँ उन्होंने मौलाना बरकतुल्ला के साथ मिलकर भारत की फ़र्स्ट प्रोविजनल गवर्नमेंट की स्थापना की। पूर्व और पश्चिम दोनों दिशाओं से भारत में क्रांति की तैयारी हो रही थी। Rasbihari Bose ने 21 फरवरी 1915 को क्रांति का दिन निश्चित किया, लेकिन जतिन चाहते थे कि क्रांति दो महीनों के लिए टाल दी जाए, क्योंकि जर्मनी से हथियारों की बड़ी खेप आने वाली थी।
उधर कृपाल सिंह नाम का एक पुलिस एजेंट पंजाब में गदर पार्टी में शामिल हो गया था और उसने योजना की पूरी जानकारी पुलिस को पहुँचा दी। भेद खुल गया था। पंजाब में लगभग सभी नेता गिरफ़्तार कर लिए गए। Rasbihari Bose 12 मई 1915 को किसी तरह बचकर जापान चले गए। जतिन को सूचना मिली कि अमेरिका से आने वाले समुद्री जहाज़ एस एस मैवरिक से हथियार आ रहे हैं। इसका उन्हें बड़ी बेसब्री से इंतज़ार था। फरवरी के अंतिम दिनों में सूचना मिली कि पुलिस जतिन पर शिकंजा कस रही है। जतिन क्रांति के आधार स्तंभ थे। साथियों ने उन्हें सलाह दी कि वे अंडरग्राउंड हो जाएँ। ना चाहते हुए भी जतिन मान गए। अप्रैल 1915 में जतिन कलकत्ता से चले गए। उड़ीसा के बालासोर ज़िले में कपटीपाड़ा के निकट गोपाल डीहा में उनके रहने की व्यवस्था हुई। कपटीपाड़ा में जतिन बेसब्री से जर्मनी से आने वाले हथियारों का इंतज़ार कर रहे थे ताकि क्रांति लाई जा सके, देश आज़ाद किया जा सके। रॉलेट कमेटी की रिपोर्ट के अनुसार जतिन की योजना थी कि हथियारों को तीन हिस्सों में बांटा जाएगा। एक हिस्सा हटिया भेजा जाएगा, जहाँ नरेन घोष, फणी चक्रवर्ती और अरुण चंद्र गुहा अपने साथियों के साथ पूर्वी बंगाल के जिलों पर अधिकार करते हुए कलकत्ता की ओर बढ़ेंगे। दूसरा हिस्सा कलकत्ता भेजा जाएगा, जहाँ नरेन भट्टाचार्य और बिपिन गांगुली के नेतृत्व में फोर्ट विलियम पर अधिकार किया जाएगा। तीसरा हिस्सा स्वयं जतिन के पास रहेगा, वे चांदबली में अपना मिलिट्री बेस सेटअप करेंगे। उनकी योजना बंगाल, बिहार और उड़ीसा के आदिवासियों को लेकर फौज खड़ी करने की थी। सबसे पहले गाँव में आज़ादी की घोषणा होनी थी और तिरंगा फहराया जाना था। पहली जुलाई 1915 तक हथियारों की पहली खेप पहुंचनी थी, लेकिन सूचना आई कि एसएस मैवरिक खाली आया था, उसमें हथियार नहीं थे। असल में एक अमेरिकन जासूस इमैनुअल विक्टर वोस्का को जर्मनी और भारतीयों की उस योजना की पूरी जानकारी मिल गई थी जो उसने अमेरिका और ब्रिटेन की सरकार को दे दी थी। नतीजा ये हुआ कि हथियार नहीं आ सके। अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में हिंदू जर्मन कॉन्स्पिरेसी केस के नाम से मुकदमा चला, लेकिन जतिन मुखर्जी निराश नहीं हुए। उन्होंने कहा, ईश्वर ने हमारी गलती को सुधार दिया है। हम विदेशी शक्ति की मदद से भारत को आजाद करवा रहे थे। भारत को अपनी ताकत पर खड़ा होना होगा। दोस्तों, रॉस हेडविक लिखते हैं, यदि इमैनुअल विक्टर वोस्का बीच में नहीं आए होते तो आज महात्मा गांधी नहीं, भारत के राष्ट्रपिता बाघा जतिन होते। इस बात में हो सकता है कुछ अतिशयोक्ति हो, लेकिन ये तो साबित होता है कि जतिन मुखर्जी भारत की स्वतंत्रता के लिए बहुत बड़ी योजना पर काम कर रहे थे। यदि भाग्य का साथ मिला होता तो भारत बहुत पहले आजाद हो गया होता। खैर, पुलिस को जतिन के ठिकाने का सुराग मिल गया था। 4 सितंबर 1915 को सीआईडी के गोडफ्रे चार्ल्स डेनहम और कलकत्ता पुलिस के दो deputy commissioner Leslie Newman Bird और चार्ल्स टेगर्ट कलकत्ता से बालासोर के लिए चल दिए। बालासोर पहुंचकर इन्होंने वहां के डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट मिस्टर किल्बी और एसपी से संपर्क किया। इसके बाद जतिन को पकड़ने अंग्रेज अफसरों के नेतृत्व में हथियारबंद पुलिस चल पड़ी। पुलिस ने कपटीपाड़ा के आसपास के सभी गांव में प्रचार कर दिया कि इस इलाके में बंगाली डाकू छिपे हैं, उन्हें पकड़ने में मदद करने वालों को बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। फिर क्या था, भोले भाले ग्रामीण अंग्रेजों की मदद के लिए तैयार हो गए। उन्हें एक ओर तो डाकुओं से मुक्ति की आशा थी और दूसरी ओर बड़ा इनाम भी मिलने वाला था। उन नादानों को क्या पता था कि वे उनको पकड़वाने जा रहे थे जो भारत की मुक्ति के लिए जान हथेली पर लेकर निकले थे। 6 सितंबर की शाम को जो दूधिया जतिन के ठिकाने पर दूध देने आया था, उसने बताया कि डाक बंगले पर कई अंग्रेज आए हैं। उसके बाद कपटीपाड़ा के राजा का नौकर आया, जिसने बताया कि जो साहिब कलकत्ता से आए हैं उनके लिए खाना बनाया जा रहा है। इसके बाद चितप्रिया राय चौधरी, मनोरंजन, निरेन और ज्योतिषपाल के साथ जतिन वहां से चल पड़े। उस रात उन्होंने 70 किलोमीटर का सफर पैदल तय किया था। जिस गांव के निकट से निकलते भारी संख्या में लोग शोर मचाते हुए इनके पीछे पीछे चल पड़ते। जैसे जैसे आगे बढ़ते गए भीड़ बढ़ती गई। लोग लाठियां और दूसरे हथियार लिए डाकुओं को पकड़ने के लिए चल पड़े थे। कैसी विडंबना थी, ऐसे क्रांतिकारी और लोग डाकू समझे थे। अगले बहत्तर घंटे तक ये पांचों लोग निरंतर हो रही बारिश में जंगलों और दलदलों से होते हुए आगे बढ़ रहे थे, ना जाने किस दिशा में। किसी ने कुछ नहीं खाया था। बालासोर के डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट किल्बी और स्टाफ सार्जेंट विलियम रदरफोर्ड के नेतृत्व में पुलिस ने दो दिशाओं से जतिन और उनके साथियों को घेर लिया था। सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस भी अलग से सशस्त्र जवानों के साथ आ गया था। इसके साथ ही नीलगिरी से हाथियों पर सवार आर्म्ड पुलिस का दस्ता भी आ गया था। 9 सितंबर 1915 को शाम होने से पहले चसखंड गांव के पास जतिन और उनके साथियों को घेर लिया गया। चारों ओर धान के खेत थे।
अंग्रेज राइफलों से दनादन गोलियां बरसने लगी। झाड़ियों की आड़ लेकर जतिन और उनके साथी अपने पिस्तौलों से उत्तर दे रहे थे। रेंगते हुए दुश्मन निकट आते जा रहे थे और इनके पिस्तौलों की गोलियां खत्म हो रही थी। शूरवीर चितप्रिय दुश्मन पर निशाना लगाने के लिए खड़े हुए तो दुश्मन की गोली उनके गले और जबड़े को चीरती हुई निकल गई। बाघा जतिन का वो बहादुर साथी वीरगति को प्राप्त कर गया था। जतिन ने अपने लाडले चितप्रिय को खींचकर उनका सिर अपनी गोद में रखा और लड़ते रहे। जतिन का दायां हाथ भी दुश्मन की गोली से बेकार हो चुका था। वे बाएं हाथ से गोलियां चला रहे थे। आखिर एक गोली सीधी जतिन के पेट में लगी। वे मोर्टली इंजर्ड हो चुके थे। ज्योतिषपाल भी बुरी तरह घायल थे। इसके बाद बचे दो साथियों ने हथियार डाल दिए। युद्ध विराम हो गया था। जब डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट किल्बी वहां पहुंचे तो जतिन होश में थे। किल्बी पास के तालाब से अपने हैट में पानी भरकर लाए और जतिन को पिलाया। रात 11 बजे जतिन को बालासोर के सरकारी अस्पताल में दाखिल किया गया। जतिन की वीरता से किल्बी बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने सर्जन की अनुमति लेकर जतिन को स्वयं नींबू पानी पिलाया और ऑपरेशन थिएटर तक उनके साथ गए। जतिन मुखर्जी की वीरता ने उनके शत्रु को भी उनका प्रशंसक बना दिया था। किल्बी का धन्यवाद करते हुए जतिन ने कहा, अब तक बंगाल में जो भी हुआ है उसकी जिम्मेदारी सिर्फ मेरी है। ये लड़के एकदम मासूम हैं, देखना इनके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। इसके बाद उन्हें खून की उल्टी आई। मुस्कुराते हुए जतिन ने कहा, आश्चर्य है, अभी भी इतना खून बचा है। मेरा सौभाग्य है कि मेरे रक्त की प्रत्येक बूंद मां की आराधना के काम आई है। उनका ऑपरेशन सफल रहा था। अगले दिन यानी 10 सितंबर को टैगर्ट, रेलैंड, डेनहम और किल्बी जतिन से मिलने अस्पताल गए। जतिन ने मुस्कुराते हुए टैगर्ट से कहा, मुझे खुशी है कि हम फिर मिले हैं। चितप्रिय जा चुका है और मैं भी शीघ्र जा रहा हूं। देखना बाकी लड़कों के साथ अन्याय ना हो। टैगर्ट ने जतिन से पूछा, क्या मैं आपके लिए कुछ कर सकता हूं? जतिन का उत्तर था, no thanks, all is over, good bye. Jatin का इलाज करने वाले डॉक्टर गांगुली बताते हैं, वे मुस्कुराते हुए इस दुनिया से गए थे। भारत माता की स्वतंत्रता के लिए एक नायक का यह महानतम बलिदान था। जब उस महानायक को मृत घोषित किया गया तो वहां उपस्थित उनके शत्रु भी अपने आंसू रोक नहीं पाए। भारतीयों के साथ-साथ अंग्रेज भी भीगी आंखों से उन्हें श्रद्धांजलि दे रहे थे।
इस तरह मां भारती का वो वीर पुत्र जितेंद्र नाथ मुखर्जी उर्फ बाघा जतिन 10 सितंबर 1915 को बालासोर के सरकारी अस्पताल में वीरगति को प्राप्त हुआ। एक अंग्रेज अधिकारी ने कहा था, यदि यह व्यक्ति जीवित रहता तो शायद पूरे विश्व पर राज करता। टेगर्ट ने कहा, मेरे दिल में उनके लिए बहुत सम्मान है। वे बंगाल के इकलौते व्यक्ति थे जो खुले मैदान में लड़ते हुए मरे थे। जतिन के दुश्मन भी उनके मुरीद हो गए थे। शायद रहीम ने बाघा जतिन के लिए ही लिखा था, रहीमन सांचे सूर का बैर ही करत बखान। दोस्तों, बाघा जतिन के साथ बालासोर की लड़ाई लड़ने वाले चार साथियों में चितप्रिय राय चौधरी 9 सितंबर को ही लड़ते हुए शहीद हो गए थे। मनोरंजन सेन और निरेन दास, ये दो जीवित पकड़ लिए गए थे। इनको 22 नवंबर 1915 को बालासोर की जेल में अंग्रेजों ने फांसी दे दी थी। और चौथे साथी ज्योतिषपाल, उनको जेल में इतनी यातनाएं दी गईं, वे पागल हो गए और फिर 4 दिसंबर 1924 को जेल में ही शहीद हो गए। तो ये थी कहानी अमर बलिदानी बाघा जतिन और उनके बहादुर साथियों की। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए। जय हिंद, जय Bharat.